Hello student, welcome to our class, sir IMRAN Account ki class. हम Not for Profit का Practical Problem का सीरीज कर रहे हैं, जिसमें हमने क्वेश्चन नंबर 1 से 9 ऑलरेडी बना दिया हुआ है। आप उसका वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन से आप ले सकते हो। आज जो हम करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 10, जो कि आपको Page no. 120 पे मिलेगा। पहले के सारे वीडियो यहाँ आई बटन आते रहेंगे, आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको वीडियो मिलते जाएंगे। 1 से लेके 9 तक वीडियो चेक करें, ऑर्डर वाइज चेक करें। मेन है इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन ध्यान से देखें तो चैप्टर क्लियर होगा। So without delay let's start our video. आज हम कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 10, Page no. 120, Maharashtra State Board का समय आपका Class 12 का। क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। From the following receipt and payment account of KBP Engineering College. देखो कॉलेज का इंस्टीट्यूशन है ये अभी आपका, हर इंस्टीट्यूशन पे ध्यान देना है आपको। ये अभी कॉलेज है यहाँ पे, ठीक है। Nashik for the year ending 31 March 19, current year है आपका 31 March 19। And additional information, prepare income and expenditure account for the year ending 31 March 19 and the balance sheet as on that date, यानी 31 मार्च 19 को आपको income and expenditure account बनाना है और बैलेंस शीट बनानी है। नीचे रिसिप्ट एंड पेमेंट दिया हुआ है 31 मार्च 2019, जिसका एक इफेक्ट पास करते हैं हम लोग, यह आपका कैश बुक है। उसके नीचे एडिशनल इंफॉर्मेशन में आपको 2 साल दिए गए हैं। ये 2 साल क्या है? ये 2018 यानी प्रीवियस ईयर, 2019 यानी करंट ईयर। प्रीवियस ईयर यानी ये सबके सब हमारे लिए ओपनिंग बैलेंस है, और ये आपका करंट ईयर है यानी आपके क्लोजिंग बैलेंस है ये। चलिए सम पढ़ लेते हैं, रिसिप्ट साइड में चलते हैं। पहला एंट्री बैलेंस ब्रॉट डाउन, ये प्रीवियस ईयर का क्या है हमारा एसेट्स है। प्रीवियस ईयर का एसेट्स यानी बैलेंस शीट तो यहाँ पे भी बनानी नहीं है आपको। बैलेंस शीट नहीं बनाने का एक रीजन है आपका मेन है कैपिटल। अगर आपके पास कैपिटल सम में दिया हुआ तो आप प्रीवियस ईयर की बैलेंस शीट ना बनाए। तो फिलहाल बैलेंस शीट दिया, कैपिटल दिया गया है, तो प्रीवियस ईयर का जो cash in and cash at bank है ये प्रीवियस ईयर का एसेट है, इसलिए नो इफेक्ट, इसकी एंट्री पास करने की जरूरत नहीं है। इंटरेस्ट बैलेंस के बाद कैश इन कैश आउट के बाद, बाद आपको यहाँ पे सिर्फ रिसिप्ट साइड में दो एंट्री आती है, एक तो इनकम आती है और एक सेल ऑफ एसेट्स आती है। तो इंटरेस्ट तो मेरे को लगता है सेल ऑफ एसेट तो नहीं है, ये इनकम है तो आई लिख देते हैं यहाँ पे। सब्सक्रिप्शन इनकम है, आई लिख देते हैं। लाइफ मेंबरशिप फीस इनकम है, donation income, tuition fees income, term fees income, sundry receipt income, admission fees income.
तो सारे के सारे एंट्री मेरी इनकम है। अब चलते हैं पेमेंट साइड। पेमेंट साइड में भी दो एंट्री आती है, या तो एक्सपेंस आएगा या तो purchase of assets. Salary to teaching staff expense है, ई लिख देते हैं। Electricity charges expense, book, book आपका एसेट्स है, क्योंकि मैंने बोला था आपको स्टार्टिंग में ध्यान देना क्या कौन से इंस्टीट्यूशन के लिए बना रहे हैं आप। कॉलेज है तो कॉलेज के लिए बुक्स क्या होती हैं, एसेट्स होती हैं। लाइब्रेरी वगैरह में आप देखेंगे तो बुक वगैरह क्या उनके लिए एसेट्स है, तो बुक को क्या लिखते हैं हम लोग, ए एसेट्स। फर्नीचर तो मालूम ही है आपको एसेट्स है। स्टेशनरी एक्सपेंस, फिक्स डिपॉजिट, ये आपका एसेट्स है। अच्छा बच्चों, ये एसेट्स आपका लास्ट डेट पे हुआ है, ये फिक्स डिपॉजिट आपने आपके करंट ईयर का जो लास्ट डेट है उस दिन किया हुआ, यानी ये क्लोजिंग बैलेंस के बारे में बोल रहे हैं। तो आपका फिक्स डिपॉजिट यानी एसेट ही रहेगा क्योंकि करंट ईयर के अंदर ही हुआ है, भले थर्टी फर्स्ट मार्च को हुआ है, लास्ट डेट के बॉर्डर में हो तो गया, इसलिए ये करंट ईयर में कंसिडर होगा as an assets. Balance carried down, cash in hand, cash at bank, ये तो हमारा एसेट है तो ए लिख देते हैं। तो आपका रिसिप्ट एंड पेमेंट पूरा हो गया। अब चलते हैं एडजस्टमेंट की तरफ। एडजस्टमेंट, पहला एडजस्टमेंट बुक के बारे में है। बुक कहा गया प्रीवियस ईयर, यानी opening, opening balance of book is six lakh and closing balance book is six lakh. अब बोलेंगे दोनों सेम क्यों है? सेम नहीं है। एक्चुअली क्या है, बुक का ये ओपनिंग बैलेंस है और यहाँ पे जो बुक आई है सिक्सटी वन थाउजेंड, ये परचेज ऑफ एसेट्स है। तो ये जो बुक है ये ओपनिंग बैलेंस है, करंट ईयर में हम लिखेंगे तो इनर कॉलम में लिखेंगे as a opening balance six lakh, और ये वाला परचेज इसके अंदर जाके आपको ऐड करना है, ठीक है। तो सम के अंदर देखेंगे फिलहाल ये एडजस्टमेंट है, इसको टिक मार्क करके रखते हैं, यानी सिक्सटी वन थाउजेंड आपको इसके अंदर ऐड करना है आपको। फिर आपका फर्नीचर है, फर्नीचर भी एसेट्स है आपका, ओपनिंग बैलेंस है थ्री लाख नाइनटीन और क्लोजिंग बैलेंस है थ्री लाख। और एक फर्नीचर यहाँ पे दिया हुआ है, पेमेंट साइड आ रहा है, यानी ये क्या हुआ आपका परचेज ऑफ एसेट्स। तो एनी how ये आपको कैलकुलेट करना है, थ्री लाख नाइनटीन में आपको फिफ्टी वन पहले तो ऐड करना है, फिर क्लोजिंग बैलेंस के थ्रू आपको डेप्रिसिएशन निकालना है। सेम वे बुक के लिए भी है, आपको डेप्रिसिएशन फिगर का एक्चुअली ये एडजस्टमेंट है, इसको सब में देख लेंगे। फिलहाल यहाँ पे टिक मार्क कर देते हैं फर्नीचर के ऊपर। फिर एडजस्टमेंट नंबर थ्री है बिल्डिंग फंड। यहाँ मैक्सिमम बच्चे लोग गलती करते हैं, इसको एसेट लिख देते हैं। बच्चों जब भी वर्ड फंड होता है यानी रिजर्व, और any type of reserve is your liability, because आपको ये फ्यूचर में आपको ये जाने वाला ही पैसा है। इस दुनिया में कोई भी बंदा अगर सेविंग करता है, बचत करता है, रिजर्व करता है, तो नो, नो डाउट फ्यूचर में जाके खर्चा होने वाला ही है। तो फंड बोले तो लाइबिलिटी होती है, आप याद रखें। फंड बोले तो क्या है, लाइबिलिटी। बिल्डिंग वर्ड पे ध्यान मत, ध्यान मत देना। तो बिल्डिंग फंड क्या है आपकी लाइबिलिटी, तो दस लाख आपको लाइबिलिटी में लिखना है।
फिर fix deposit previous year and opening balance nine lakh ten thousand, ये क्या है आपका एसेट्स, और ऑलरेडी एक फिक्स डिपॉजिट यहाँ पे भी है, तो ये दोनों क्या करेंगे, यहाँ पे मैंने बोला यहाँ पे कोई भी एसेट आ रहा है यानी परचेज है, तो यानी बुक, फर्नीचर, फिक्स डिपॉजिट, ये तीनों क्या है आपके परचेज है। तो ये एट लाख फिफ्टी और ये यहाँ पे आपको कैलकुलेशन करना है, मगर यहाँ पे टोटल फिगर आपको बताना है, क्योंकि आपने लास्ट डेट में एक फिक्स डिपॉजिट का एट लाख फिफ्टी और साल के शुरू में आपने फिक्स डिपॉजिट नाइन लाख टेन, यानी दोनों मिला के टोटल फिक्स डिपॉजिट कितना वो आपको बताना है, ठीक है। तो एनी हाउ इस पे एडजस्टमेंट एट लाख फिफ्टी, इसको इनर कॉलम, इसको इसके साथ क्या करना है आपको प्लस करना है। सम के टाइम देख लेते हैं उसको। Capital fund no doubt liability, inner column में लिखना है एडजस्टमेंट हो या ना हो। क्वेश्चन मार्क का मतलब होता है आपको ये क्लोजिंग वैल्यू ढूंढना है, ठीक है बच्चों, ये इस चीज पे भी ध्यान दे। अब चलते हैं actual adjustment number one, fifty percent of donation are for building fund and the balance is treated as a revenue income. तो वो कह रहे हैं कि डोनेशन का जो फिफ्टी परसेंट है उसको बिल्डिंग फंड है वो, तो आपका यहाँ जो डोनेशन है सात लाख का आपका, ये इसका आधा पैसा आपको बिल्डिंग फंड में ट्रांसफर करना है। तो इस पर फिलहाल टिक मार्क कर देते हैं डोनेशन पे, और यहाँ पे बिल्डिंग फंड पे भी टिक मार्क कर देते हैं। तो बिल्डिंग फंड जब दस लाख आप लिखेंगे तो अंदर लिखेंगे, और ये दस लाख में आपको इसका आधा, म, सात लाख का आधा आता है साढ़े तीन लाख रुपया, तो साढ़े तीन लाख रुपया आपको इसको या-, यहाँ पे ऐड कर देना है, ठीक है बच्चों। फिर adjustment number two, outstanding subscription five thousand three hundred, तो सब्सक्रिप्शन में जाके क्या करना है आपको ऐड करना है, तो यहाँ पे फिलहाल टिक मार्क करते हैं, एडजस्टमेंट है तो इस फिगर में ऐड करेंगे, और सेकंड इफेक्ट कहाँ जाएगा, बैलेंस शीट में एसेट साइड। थर्ड है life membership fees are to be capitalise. ये हमने क्वेश्चन नंबर नाइन में भी ये आया था और यहाँ पे भी आ रहा है। इसका दो तरीका, या तो आप इसको इनकम में रख के टोटल माइनस, क्योंकि हंड्रेड परसेंट बोल रहा है लाइफ मेंबरशिप ही आर टू बी कैपिटल, यानी हंड्रेड परसेंट पूरा का पूरा उठा के आपको कैपिटल बनाना है, तो अननेसेसरी आप एक्सपेंडिचर इनकम साइड में माइनस करके आउटर कॉलम में जीरो लिखें फिर कैपिटल में लेके आए, इससे अच्छा है कि बेटर हम यहीं पे इसको इनकम कंसिडर नहीं करते हैं, तो यहाँ पे आई मिटा देते हैं, इसको डायरेक्टली मैं लिखता हूँ यहाँ पे एड टू कैपिटल। तो मैं चाहता हूं कि डायरेक्टली इसको कैपिटल में जाके हम क्या कर देंगे ऐड, इसको इनकम कंसिडर नहीं करते क्योंकि फुल अमाउंट लेके जाना है आपको कैपिटल के अंदर। तो जब हम ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की एंट्री पास करेंगे लाइफ मेंबरशिप फीस की, तो इसको डायरेक्टली हम कैपिटल के नीचे प्लस कर देंगे क्योंकि हंड्रेड परसेंट पूरा जा रहा है, तो अननेसेसरी एक्सपेंडिचर में हम लोग टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। इनकम में, सॉरी इनकम में ट्वेंटी फाइव थाउजेंड लिखे इनर कॉलम में, फिर माइनस करें twenty five thousand, outer column zero, तो वो टाइम जाएगा। इससे अच्छा है कि हम डायरेक्टली क्या करते हैं, इस ट्वेंटी फाइव थाउजेंड को पूरा का पूरा कैपिटल के नीचे ऐड कर देंगे वन एक साथ ही, घड़ी घड़ी लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। इसको सम में बताता हूँ और क्लियरली। चलिए हम सम की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन मैंने यहाँ पे फिर से लिख दिया विद ऑल एडजस्टमेंट और टिक मार्क वगैरह। पोस्टिंग स्टार्ट करना है आपको।
पोस्टिंग देख लेते हैं पेमेंट साइड से डेबिट वाला क्रेडिट में, क्रेडिट वाला डेबिट में। तो हम क्रेडिट वाला डेबिट में लिखते हैं पहला, और हमने ई लिखा ई फॉर एक्सपेंस, या आई लिखा आई फॉर इनकम। तो ई वाला एक्सपेंस में, आई वाला इनकम में। तो पहला है salary to teaching staff, adjustment वगैरह नहीं है तो यहाँ लिखेंगे मगर आउटर कॉलम में। Electricity charges expense no adjustment outer column. Book asset है, ये परचेज वाला एसेट्स है और ये यहाँ पे ओपनिंग बैलेंस है। तो पहले आपको ओपनिंग बैलेंस लिखना है, फिर ये परचेज लिखना है, ठीक है। तो यहाँ मैं लिख देता हूँ बुक, ऊपर लाइन हमने छोड़ दिया ये ओपनिंग बैलेंस के लिए जब एंट्री, क्योंकि जब हमें ऑर्डर से एंट्री करनी है जब आएगी तब पास करेंगे। फिलहाल हम सिर्फ परचेज लिखेंगे 61,000 जो यहाँ से आया है, इनर कॉलम में लिख रहे हैं, ओपनिंग आने वाला है, ऐड करके नीचे लिख देंगे, जब आएगा तब करेंगे, इसको फिलहाल यहाँ छोड़ देते हैं। फर्नीचर ये भी सेम ट्रीटमेंट था, ओपनिंग बैलेंस दिया हुआ है और ये क्या है आपका परचेस, तो ये 51 भी आपको इनर कॉलम में लिखना है ओपनिंग के बाद, फर्नीचर प्लस परचेस 51,000 जो यहाँ से आ रहा है। फिर है स्टेशनरी, एडजस्टमेंट नहीं है तो यहाँ लिख देंगे हम डायरेक्टली आउटर कॉलम में स्टेशनरी 21,850। फिक्स डिपॉजिट अगेन एडजस्टमेंट है, टिक मार्क है, पहले ओपनिंग लिखना है फिर परचेस लिखना है, या एडिशन बोल सकते हैं इसको। तो पहले हम एट लाख फिफ्टी लिखेंगे यहाँ पे, फिक्स डिपॉजिट ओपनिंग के लिए जगह छोड़ देते हैं, purchase of addition eight lakh fifty, purchase बोलो या एडिशन बोलो एट लाख फिफ्टी। फिर है cash in hand cash at bank, assets है, एसेट्स यहाँ आएंगे हमारा cash in hand cash at bank. Payment खत्म हो रहा है, अब चलते हैं रिसिप्ट साइड। ओपनिंग बैलेंस मैंने कहा कट करना है हमेशा, इंटरेस्ट इनकम तो यहाँ लिख देते हैं no adjustment outer column. Subscription tick mark है यानी एडजस्टमेंट है, तो जब ये 28,000 लिखेंगे तो इनर कॉलम में लिखेंगे by subscription 28,300। Life membership fees मैंने बताया था आपको डायरेक्टली क्या करना है, ऐड टू कैपिटल, क्योंकि थर्ड एडजस्टमेंट क्या होता है, life membership fee are to be capitalise, यानी कि पूरा पूरा कैपिटल। यहाँ पे लाइफ मेंबर, लाइफ मेंबरशिप फीस लिखें, फिर उसको 25 पूरा माइनस करें, आउटर कॉलम में 0, इससे अच्छा आप डायरेक्टली यहाँ लिखेंगे तो भी राइट है। तो कैपिटल फंड के आपको नीचे लिखना है लाइफ मेंबरशिप फीस 25,000 डायरेक्टली हम लिख रहे हैं यहाँ पे। फिर डोनेशन है आपका इनकम, अगर एडजस्टमेंट है तो यहाँ लिखेंगे मगर इनर कॉलम में लिखेंगे। Tuition fees income no adjustment outer column में आ जाएगा twelve lakh thirty thousand. Term fees income no adjustment outer column में आएगा। Sundry receipt income no adjustment ये भी आउटर कॉलम में आएगा।
एडमिशन फ़ीस रेवेन्यू का मतलब इनकम, यानी इसको इनकम ही बनाना, हमने ऑलरेडी इनकम बनाया हुआ है और एडजस्टमेंट तो नहीं है, तो इसको लिए हम लोग डायरेक्टली आउटर कॉलम में लिखेंगे एडमिशन फ़ीस सिक्सटी थाउज़ेंड। तो आपका रिसिप्ट एंड पेमेंट पूरा खत्म हुआ। अब एडजस्टमेंट में कुछ ओपनिंग बैलेंस है, कुछ क्लोजिंग बैलेंस है। पहले ओपनिंग बैलेंस देखते हैं बुक का। बुक का ओपनिंग बैलेंस कितना है? सिक्स लाख। तो ओपनिंग बैलेंस ऊपर लिख देते हैं सिक्स लाख। अब क्या करना है, ऑलरेडी जो परचेज हमने लिखा हुआ है उसके अंदर क्या करना है, ऐड करना है। ऐड करके नीचे लिख देते हैं तो it will be six lakh sixty one thousand. अब बच्चों ये सिक्स लाख तो हो गया। अब ये क्लोजिंग सिक्स लाख क्या है? ये क्लोजिंग सिक्स लाख यानी ये आप, आपका आउटर कॉलम का अमाउंट है। क्लोजिंग बैलेंस यानी ये आपका आउटर कॉलम का अमाउंट है। तो ये छह, ये सिक्स लाख मैं यहाँ बाहर लिखूँगा, तो ये आउटर कॉलम का फिगर आ गया सिक्स लाख। और मेरे पास जो बुक अवेलेबल है वो है six lakh sixty one thousand की, और closing balance at the end of the year मेरा बुक का वैल्यूएशन बता रहा छह लाख, जबकि मेरे पास टोटल बुक थी सिक्स लाख सिक्सटी वन की। तो बच्चों एसेट की वैल्यू कम हो रही है। कितनी कम हो रही है? दोनों को क्या करना पड़ेगा? माइनस। वो जो कम हो रही है उसे हम डेप्रिसिएशन कहेंगे। तो सिक्स लाख सिक्सटी वन में से सिक्स लाख को क्या करना है आपको? माइनस। सिक्स लाख सिक्सटी वन में से सिक्स लाख को माइनस करना है, तो डिफरेंस आया सिक्सटी वन थाउजेंड। ये आपका एक्चुअल में डेप्रिसिएशन है। और डेप्रिसिएशन का सेकंड इफेक्ट कहां जाता है बच्चों? इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में debit side to depreciation of book sixty one thousand, second effect यहाँ आया। तो एक्चुअली में ये सिक्स लाख के लिए एडजस्टमेंट नहीं था, ये सिक्सटी वन थाउजेंड के लिए एडजस्टमेंट था। वो चाहता है कि आप डेप्रिसिएशन ढूंढो। सेम प्रोसीजर फर्नीचर के लिए भी है। फर्नीचर का ओपनिंग बैलेंस है थ्री लाख नाइनटीन थाउजेंड, तो पहले ओपनिंग बैलेंस यहां लिख दे थ्री लाख नाइनटीन, और मैंने इस साल मैंने परचेज किया फिफ्टी वन का जो ऑलरेडी हमने लिखा हुआ है, दोनों को क्या कर देंगे? प्लस कर देंगे। तो मेरे पास टोटल फर्नीचर आ गया थ्री लाख सेवेंटी का। तो इस साल जो फर्नीचर मेरे पास अवेलेबल था वो था थ्री लाख सेवेंटी थाउजेंड, मगर सम के आखिरी में यानी क्लोजिंग बैलेंस बोलता है थ्री लाख, फर्नीचर का क्लोजिंग बैलेंस, क्लोजिंग बैलेंस बोला था आउटर कॉलम, तो ये थ्री लाख यहां लिख देते हैं। तो थ्री लाख सेवेंटी था, मगर एंड में देखा तो तीन लाख ही बचा, यानी वैल्यू कम हुई। कितनी वैल्यू कम हुई? दोनों को क्या करेंगे? माइनस, यानी सत्तर हजार की वैल्यू कम हुई, और उस सत्तर हजार को क्या बोलेंगे हम? Depreciation. Three lakh seventy minus three lakh, difference will be seventy thousand, and this difference is considered as a depreciation. And depreciation have a second effect over here, income and expenditure account debit side. Already we had given the heading for depreciation, depreciation on book. Now we are going to write depreciation on furniture, 70,000, total comes to one lakh thirty-one thousand. तो इस तरह से आपका टोटल डेप्रिसिएशन बाहर आ गया। और एसेट्स का हमने देख लिया यहाँ पे परचेज और डेप्रिसिएशन। तो ये जो क्लोजिंग बैलेंस दिया गया था वो चाहते हैं कि आप डेप्रिसिएशन ढूंढ के बताएं उनको। ठीक है बच्चों, आगे आगे चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा बिल्डिंग फंड। बिल्डिंग फंड मैंने बताया लाइबिलिटी है और इस पर टिक मार्क है, यानी बिल्डिंग फंड हम जब यहां लिखेंगे तो इनर कॉलम में लिखेंगे टेन लाख।
आगे जब एडजस्टमेंट आएगा तब करते हैं, ऑर्डर से जाए कभी जम ना मारे, टिक मार्क मारा है यानी लाइन छोड़ देना आपको। Fix deposit opening balance nine lakh ten thousand, हमने ऑलरेडी फिक्स डिपॉजिट यहाँ परचेज लिखा हुआ एडिशन जो कि आपको पेमेंट साइड में मिला था एट लाख फिफ्टी। अब ओपनिंग बैलेंस ऊपर लिखना है नाइन लाख टेन थाउजेंड, तो मेरा टोटल डिपॉजिट क्या होएगा, दोनों को क्या करना पड़ेगा आपको, प्लस करके आप बाहर कर देंगे। तो प्लस करके बाहर कर दिए तो ये हो गया सत्रह लाख साठ हजार, सेवनटीन लाख सिक्सटी थाउजेंड। ठीक है बच्चों, ये भी टोटल बाहर आ गया हमारा। अब हमारा लास्ट एंट्री है बॉक्स के अंदर कैपिटल फंड की। तो capital fund nine lakh forty seven four hundred, capital fund की तो जगह फिक्स है लाइबिलिटी में, यहाँ लिख देते हैं nine lakh forty seven four hundred. तो हमारा बैक्स बॉक्स पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब हम चलते हैं एडजस्टमेंट नंबर वन। वन क्या बोलता है, fifty percent of donation of building fund are build for building fund. Donation का फिफ्टी परसेंट को बिल्डिंग फंड में लेके आना। यहाँ जो ये सेवेंटी सेवन लाख है, इसका फिफ्टी परसेंट उठा के बिल्डिंग फंड में ऐड करना है। तो ये सिंपल है, यहाँ पे माइनस करते हैं बिल्डिंग फंड फिफ्टी परसेंट, तो सेवन लाख का फिफ्टी परसेंट कितना आता है, थ्री लाख फिफ्टी। दोनों को माइनस करके बाहर छोड़ देते हैं, बाहर भी थ्री लाख फिफ्टी आने वाला है। अब ये जो थ्री लाख फिफ्टी है ये कहाँ जाने का है, बिल्डिंग फंड में। तो यहाँ लिख देते हैं बिल्डिंग फंड में ऐड कर देते हैं। तो ten lakh plus three lakh fifty, thirteen lakh fifty thousand outer column में। तो डोनेशन का एडजस्टमेंट हो गया हमारा। अब हम चलते हैं adjustment number two, outstanding subscription. Simple है, सब्सक्रिप्शन में जाके क्या करना है आपको, ऐड कर देना, ऐड आउटस्टैंडिंग फाइव थाउजेंड थ्री हंड्रेड। तो टोटल करके बाहर लिख देते हैं thirty three thousand six hundred. Five thousand three hundred outstanding subscription है, एडजस्टमेंट है तो सेकंड इफेक्ट आएगा। और आउटस्टैंडिंग इनकम मैंने क्या बोला हमेशा कहाँ आता है, एसेट्स में, तो यहाँ लिख देते हैं आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन फाइव थाउजेंड थ्री हंड्रेड एसेट्स में। Last adjustment life membership fee are to be capitalise, वो तो ऑलरेडी हमने लिख दिया हुआ है। तो हमारी पूरी पोस्टिंग, पूरी एंट्री विद एडजस्टमेंट सब खत्म होती है। तो अब हम हमारे लास्ट स्टेज पे जा रहे हैं, क्लोजिंग द अकाउंट के स्टेज पे। क्लोजिंग द अकाउंट स्टेज क्या है हमारा, सबसे पहले आपको इनकम एंड एक्सपेंडिचर बंद करना है। तो पहले आपको डेबिट और क्रेडिट का टोटल चेक करना है। तो यहाँ वर्किंग नोट देख लेते हैं। तो वर्किंग नोट यहाँ पे मैंने कर लिया ऑलरेडी क्रेडिट और डेबिट का टोटल। तो क्रेडिट का टोटल है nineteen lakh thirty seven thousand four hundred और डेबिट का टोटल है thirteen lakh seventy seven thousand eight fifty. तो बच्चों कौन बड़ा है, क्रेडिट बड़ा है। तो nineteen lakh thirty seven four hundred में दोनों साइड यहाँ लिखूंगा, nineteen lakh thirty seven four hundred हम दोनों साइड लिख दिए। अब क्या करते हैं, डेबिट और क्रेडिट को हमेशा हम क्या करते हैं, माइनस करते हैं। तो माइनस करके मेरा डिफरेंस आता है five lakh fifty nine thousand five fifty का। डिफरेंस हमेशा लोअर साइड जाता है। अब बताओ बच्चों, क्रेडिट लोअर है या डेबिट? डेबिट लोअर है, तो डिफरेंस कहाँ जाएगा, डेबिट साइड। और इसका नाम क्या देते हैं हम लोग, टू सरप्लस। ये बैलेंसिंग फिगर है five lakh fifty nine five fifty.
अब सरप्लस आ चुका है तो अब सरप्लस को ट्रांसफर करना है। कहाँ ट्रांसफर होता है? हमेशा कैपिटल के नीचे। सरप्लस आएगा तो ऐड, और अगर डेफिसिट आता तो माइनस। फिलहाल सरप्लस है तो इसमें जाके मैं क्या करता था, ऐड सरप्लस। अब कैपिटल को मुझे बाहर छोड़ना है तो तीनों को क्या करना पड़ेगा मुझे, प्लस प्लस है तो तीनों क्या करेंगे, प्लस करके बाहर लिखते हैं। तो बाहर आ गया हमारा fifteen lakh thirty one thousand nine fifty. तो अब हमारे लाइबिलिटी की एंट्री भी पूरी हो गई और एसेट की भी एंट्री पूरी हो गई। अब क्या करेंगे, दोनों साइड को टोटल करके टैली करेंगे। लाइबिलिटी का टोटल और एसेट का टोटल सेम आना चाहिए। तो मेरा लाइबिलिटी का टोटल है twenty eight lakh eighty one thousand nine fifty, तो वही टोटल यहाँ आना चाहिए। अब इसको प्लस करें तो इसका भी टोटल आता है twenty eight lakh eighty one thousand nine fifty. तो इस तरह से हमारा सम पूरा कंप्लीट होता है। रिवाइज कर लेते हैं एक बार, वीडियो पूरा चेक करें 1 से लेके 9 तक। आज तो 10 बन गया, ये भी पूरा देख लें। ऑर्डर वाइज चेक करें, कोई भी एक वीडियो स्किप ना करें। कहीं ना कहीं मेन मेन एंट्री एक्सप्लेन की जाती है, वो आपको समझ में नहीं आएगा अगर स्किप कर देंगे तो। पूरा वीडियो ध्यान से चेक करें without skip. Hope so there will be no doubt. Thank you, thank you for watching the video. God bless you.